अनुपमा अनुज से कहती है कि वे कहते हैं कि आमतौर पर पहला कदम एक कठिन कदम होता है, लेकिन कभी-कभी आखिरी कदम भी एक कठिन कदम बन जाता है। तोशु मजाक करता है कि दुल्हन के परिवार ने अच्छी व्यवस्था की है, लेकिन दूल्हे के परिवार के रूप में उन्हें कुछ गलतियां ढूंढनी चाहिए। डॉली लीला को अपनी ड्यूटी पर वापस जाने के लिए कहती है। वे सब हंस पड़े। अनुज अनुपमा पर फूल बरसाता है और कहता है कि ये घर उसका है और हमेशा उसका रहेगा। उसने उसे बारात में नाचते देखा और जानता था कि ऐसा होगा, हालांकि उनका रिश्ता पहले जैसा नहीं है, फिर भी वे इस घर से जुड़ी हुई है और उसके पास जो कुछ भी है वे हमेशा अनुपमा का होगा। वह उसे कुछ साहस इकट्ठा करने और उसके बेटे की शादी की पूर्व संध्या पर उसके घर में प्रवेश करने के लिए कहता है और उससे अंदर आने का अनुरोध करता है। अनुपमा फूलों पर कदम रखती है और अंदर चली जाती है। वे अनुज को अनुपमा को कपाड़िया के घर पहली बार लाने की याद दिलाते हैं। अनुज मन ही मन एक कविता पढ़ता है। लीला डॉली से कहती है कि उन्होंने सजावट में दो डैश तीन लाख रुपए खर्च किए होंगे। डॉली कहती है कम से कम दस डैश पंद्रह लाख रुपए होने चाहिए। लीला आश्चर्यजनक रूप से इन फूलों और पत्तियों के लिए पंद्रह लाख मांगती है। डॉली उसे अपने बेटे की शादी का आनंद लेने और इस सब के बारे में परेशान न करने के लिए कहती है। लीला कहती है कि माया भटक रही है जैसे कि उसका अपना घर हो। डॉली पूछती है कि वह परेशान क्यों है। अनुपमा अनुज से कहती है कि वे कहते हैं कि आमतौर पर पहला कदम एक कठिन कदम होता है, लेकिन कभी-कभी आखिरी कदम भी एक कठिन कदम बन जाता है। तोशु मजाक करता है कि दुल्हन के परिवार ने अच्छी व्यवस्था की है, लेकिन दूल्हे के परिवार के रूप में उन्हें कुछ गलतियां ढूंढनी चाहिए। डॉली लीला को अपनी ड्यूटी पर वापस जाने के लिए कहती है। वे सब हंस पड़े। अनुज अनुपमा पर फूल बरसाता है और कहता है कि ये घर उसका है और हमेशा उसका रहेगा। उसने उसे बारात में नाचते देखा और जानता था कि ऐसा होगा, हालांकि उनका रिश्ता पहले जैसा नहीं है, फिर भी वे इस घर से जुड़ी हुई है और उसके पास जो कुछ भी है वे हमेशा अनुपमा का होगा। वह उसे कुछ साहस इकट्ठा करने और उसके बेटे की शादी की पूर्व संध्या पर उसके घर में प्रवेश करने के लिए कहता है और उससे अंदर आने का अनुरोध करता है। अनुपमा फूलों पर कदम रखती है और अंदर चली जाती है। वे अनुज को अनुपमा को कपाड़िया के घर पहली बार लाने की याद दिलाते हैं। अनुज मन ही मन एक कविता पढ़ता है। लीला डॉली से कहती है कि उन्होंने सजावट में दो डैश तीन लाख रुपए खर्च किए होंगे। डॉली कहती है कम से कम दस डैश पंद्रह लाख रुपए होने चाहिए। लीला आश्चर्यजनक रूप से इन फूलों और पत्तियों के लिए पंद्रह लाख मांगती है। डॉली उसे अपने बेटे की शादी का आनंद लेने और इस सब के बारे में परेशान करने के लिए कहती है। लीला कहती है कि माया भटक रही है जैसे कि उसका अपना घर हो। डॉली पूछती है कि वह परेशान क्यों है। लीला ने देखा कि पर्दे के पीछे कोई छिपा हुआ है। डॉली उसे ले जाती है। अनुपमा घर के मंदिर का दिया जलाती हैं और मेज पर फूलों को ठीक करती हैं।
उसने अनुज का नोटिस किया और सॉरी कहा। अनुज का कहना है कि अपने टूटे हुए घर को ठीक करना गलत नहीं है। वह उसे याद दिलाने के लिए एक बोर्ड लगाएगा कि ये घर उसका है। अनुज पूछते हैं कि सजावट और आतिथ्य कैसा है। अनुपमा कहती है कि ये अच्छा है। माया उन्हें बात करते हुए नोटिस करती है और अनुज को कहती है कि पंडित जी उसे बुला रहे थे। वह अनुपमा से पूछती है कि क्या वे अतिथि के रूप में अपने घर में प्रवेश करने के बाद ठीक है। अनुपमा कहती है कि उन्होंने बहुत पहले बुरा महसूस करना बंद कर दिया था। उसने बस एक उचित लड़ाई की और एक और माँ की भावनाओं का सम्मान किया, लेकिन जब वो अपनी बारी का इंतजार कर रही थी। माया कहती है कि वे यह जानती है कि उसने अनुपमा की पीठ में छुरा घोंपा, वह यहाँ खुद को स्थापित करने के लिए है और इस बात की परवाह नहीं करती है कि क्या सही है और क्या गलत। अनुपमा अपने बेटे की देखभाल में व्यस्त थी और उसने मौके का फायदा उठाते हुए अनुज और छोटी अनु को संभाला। ये उसकी अच्छी किस्मत है और अनुपमा की बुरी किस्मत। अनुपमा कहती है कि जो कुछ भी हुआ वे उसके भाग्य के कारण आधा और माया के स्वभाव के कारण आधा था। माया उसके स्वभाव के बारे में जानती है और वे यहाँ अपने भाग्य के बारे में जानती है। भाग्य की सबसे अच्छी और बुरी बात यह है कि ये बदल जाता है। माया को सही और गलत की परवाह नहीं करनी चाहिए क्योंकि सही समय आने पर कान्हा जी चीजों को ठीक कर देंगे। लीला टिप्पणी करती है कि डिम्पी कपाड़िया के लिए कोई नहीं है, लेकिन वे उसके लिए इतना खर्च कर रहे हैं। यह सुनकर सभी हतप्रभ हैं। परिवारों से अपनी जीभ पर ध्यान देने के लिए कहता है और कहता है कि लीला मजाक कर रही है। डॉली का कहना है कि लीला अनुज की तारीफ कर रही है। लीला कहती है कि वह वास्तव में अपने घर में अजनबियों को लाने के लिए अनुज की प्रशंसा कर रही है। पहले लिटिल अनु, फिर डिम्पी और फिर माया, और उन्हें अपने घर में भव्यता से रहने दिया। डॉली ने अनुज के घर में एक बेबस लड़की के रूप में प्रवेश किया और अब यहाँ बड़े आराम से रह रही है जैसे कि उसका अपना घर हो। हसमुख लीला की ओर से कपाड़िया से माफी माँगता है और कहता है कि वे उसका मुंह बंद नहीं कर सकता। लीला पूछती है कि वो बिना किसी गलती के उनसे माफी क्यों मांग रहा है। बरखा डिम्पी को बताती है कि लीला को हर किसी को परेशान करना पसंद है। अंकुश उन सबको तितर बितर कर देता है। लीला कुछ अजनबियों को अपने चेहरे पर घूंघट के साथ देखती है और उन्हें अपना चेहरा दिखाने के लिए कहती है। बारहवीं लीला से टकराती है और अजनबी भाग जाते हैं। लीला बरखा को बताती है कि घर में कुछ चोर हैं। उनकी नोकझोंक शुरू हो जाती है। पंडित जी दुल्हन के परिवार से दूल्हे के परिवार का स्वागत करने के लिए कहते हैं। अनुज ने वनराज का स्वागत माला पहनाकर किया। वनराज उसे रोकता है और काव्या को अपने साथ चलने के लिए कहता है। अनुपमा भी काव्या को वनराज के साथ आने के लिए कहती है। अनुज ने उन दोनों को माला पहनाई और उनका स्वागत किया। समर और डिम्पी का माला विनिमय समारोह शुरू होता है। बैकग्राउंड में एक रोमांटिक गाना बज रहा है। प्रत्येक जोड़ा अपने माला विनिमय समारोह को याद करता है।